Hello everyone, welcome to this update. ये अपडेट है Shiba Inu के बारे में एंड मुझे पता है मुझे Shiba Inu community से काफ़ी हेट मिलती है, लेकिन यहाँ पे Shiba Inu का टीए हम कर रहे हैं एंड Shiba Inu के बारे में हम बताएंगे कि क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है, कहाँ पे हम इसका पंप देख रहे हैं, कहाँ तक पंप हो सकता है, what should be your targets and क्या अब ये दोबारा पंप करेगा भी या नहीं करेगा। This is actually a normal video, ठीक है, यहाँ पे हम कुछ मजाक नहीं करेंगे। तो चलो देखते हैं। तो Shiba Inu का हमने आपको बता रखा है ऑलरेडी कि we have a good resistance at this point 5687 के आसपास। तो ये वाला एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन है एंड इसको ऑलमोस्ट क्रॉस करने वाला है Shiba Inu and this is coinciding with the M A, जो कि ट्वेंटी एम ए है हमारा, जो आपको ऑरेंज लाइन दिख रही है, that is the twenty M A. और इसके साथ साथ इसको एक सपोर्ट मिल रहा है एम ए सी डी का, ठीक है, जो ये वाली लाइन है। तो एम ए सी डी का सपोर्ट आपको पता है, जब ऑरेंज लाइन के ऊपर ब्लू लाइन जाती है इसका मतलब है कि मार्केट में एक बुलिश टर्न आ सकता है। तो अब Shiba Inu को हम छोटे टाइम फ्रेम्स पे शिफ्ट करते हैं, ठीक है, हम इसको लाते हैं वन आवर्स पे, तो हम यहाँ से थोड़ा क्लियर पिक्चर ले पाएंगे। एंड वन आवर में हम देख रहे हैं कि हम ऑलरेडी बुलिश हो चुके हैं एंड Shiba Inu का ये जो बुलिश टर्न है इसके अराउंड आप ट्रेड करना चाहें तो कर सकते हैं। अगेन जो मीम कॉइन्स होते हैं उनको ट्रेड करना थोड़ा मुश्किल होता है, चाहे वो Shiba Inu ही क्यों ना हो। तो मीम कॉइन्स का टीए थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन मैं आपको अपने टारगेट्स फिर भी यहाँ पे दे के चलूँगा। तो हम यहाँ पे आप लोगों के सामने टारगेट्स निकालते हैं एंड देखते हैं हम कहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो you can go long on Shiba Inu या फिर आप इसको स्पॉट पे बाय करके ऊपर सेल ऑर्डर लगा सकते हो। तो this should be your first target, ठीक है। Shiba Inu का आपका पहला टारगेट जो है वो इस एरिया पे होना चाहिए, तो 5783 आपका पहला टारगेट होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे इसको, तो this could be your second target, ठीक है, यहाँ पे हम सेकेंड टारगेट लेके चलेंगे। तो this is right around 5852। Then third target हम यहाँ पे लेंगे, that will be this point and that is अपना 5966 से 60,000 के पास and that is our second target. And third target हम यहाँ पे लेके चलेंगे, that will be sorry fourth target हमारा, this will be our fourth target, ठीक है। तो आप टारगेट्स पे कैसे ट्रेड करना है, यहाँ पे करंट जो हमारा बाइंग जोन है यहाँ पे आप बाई करें इसको एंड हमारी पोजीशन जो हम सेट करेंगे, हम एक लॉन्ग पोजीशन दे रहे हैं तो हम लॉन्ग पोजीशन यहाँ सेट करते हैं एंड यहाँ पे हमारा जो एक्यूमुलेशन फेज़ है वो हमारा चलेगा 0.5283 तक एंड जो हमारे टारगेट्स हैं वो हम यहाँ पे पॉजिटिवली रखेंगे अराउंड this area, but हम फिर भी इन एरियाज़ पे अराउंड 25% के आसपास सेल करेंगे। तो 10% यहाँ पे सेल करना है, 25% इस एरिया में सेल करना है आपको। Then you need to sell थोड़ा सा ज़्यादा अराउंड, uh, 30% यहाँ पे एंड उसके बाद बचा हुआ हम यहाँ पे सेल करेंगे। तो this should be your target for Shiba Inu, that is a decent trade. Shiba Inu पे थोड़ा रिस्की है, लेकिन Shiba Inu है तो रिस्क तो आप लोग ले ही रहे हो। और इसके बाद अगर ये इसको भी ब्लास्ट कर देता है, अभी सी सिक्सटी टू के ऊपर हम देख पा रहे हैं कि एक अच्छा होल्ड हो रहा है, Then we might see another pump on Shiba Inu and we might see it go to 71 72. Again Shiba Inu I will not recommend buying, I will not say it's a good coin, fundamentally it's not that strong, but यहाँ पे Shiba Inu community मुझे बहुत बार बोल चुकी है यार ट्रेड का बता दो हमें, बता दो। तो I am going to tell you the trade according to TA, this should be followed. Let's see ये कैसा फॉलो अप होता है। Hopefully it works fine and हम अपना Shiba Inu की साइड से थोड़ा सा और आप लोगों को अपडेट्स देना स्टार्ट करें। I am not tracking that coin but let's see how it goes. Thank you for watching the video. I hope you guys liked it. I'll see you in the next update. For watching the crypto jargon update. अगर आप इंटरेस्टेड हैं जानने में कि मैंने अपनी ट्रेडिंग जर्नी कैसे स्टार्ट करी, क्या मेरे लॉसेस थे, क्या मेरे प्रॉफिट्स हैं, करंट मेरी नेट वैल्यू क्या है, कैसे मैं इन्वेस्ट करता हूँ अपना पैसा एक्सेप्ट क्रिप्टो, तो do check out my second channel on jargon, जिसकी वीडियोस आपको यहाँ पे लिस्टेड मिल जाएंगी। तो do check that out, आपको होपफुली अच्छा लगेगा। Thank you for watching the video, have a nice day.